नमस्कार भाइयों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। देखिए, अभी के वीडियो में हम लोग जो रेलवे टेक्नीशियन का आपका भर्ती बढ़ा है उसमें पांच डॉक्यूमेंट्स आप चेंज कर सकते हैं और वो पांच अनिवार्य है। क्या-क्या बदलाव आप कर सकते हैं इस वीडियो में आपको पूरा डिटेल से बतान-, बताने वाले हैं। साथ में इसमें पुराना भर्ती कितना था, नया भर्ती बढ़कर कितना हुआ और चेंज डेट यानी बदलने का डेट क्या है, और सबसे जो जरूरी है जो पांच डॉक्यूमेंट्स आपके सामने बताने जा रहे हैं उसको हर हाल में चेक कर लीजिएगा, जरूर बदल लीजिएगा, ठीक। इसलिए जो साथी नए होंगे वीडियो को अंत तक देखना है, एक एक चीज को बारीकी से समझना है। और नए साथी मेरे जो होंगे रेलवे का बेहतरीन ढंग से तैयारी करना चाहते होंगे वो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि रेलवे का पल पल का अपडेट के साथ सबसे बेहतरीन ढंग से आपका साइंस का तैयारी इस चैनल पर कराया जाता है। चलिए अब एक एक चीज को लिख कर बताने चल रहे हैं। देखिए, रेलवे टेक्नीशियन का जो आपका पुराना भर्ती था वो था कितना था, 9144 पोस्टों पर भर्ती था, ठीक। पुराना जो था 9144 और ये भर्ती अब बढ़कर जो आपका है वो हो गया है चौदह हजार दो सौ अंठानवे पोस्टों पर, यानी पुराने वाला भर्ती 9144 पोस्ट पर था और नया वाला भर्ती चौदह हजार दो सौ अंठानवे पोस्ट पर हो चुका है। और इसका यानी कि भर्ती में इंक्रीज अच्छा खासा हुआ है, आप देख सकते हैं लगभग आपका इक्यावन सौ के आसपास में भर्ती बढ़ा है। और इसका चेंज डेट आपका जो है वो 2 अक्टूबर यानी कि 2 अक्टूबर 2024 से जो है 16 अक्टूबर 2024 तक आप इसका डेट जो है बदल, डेट, इस डेट के बीच में आप इस पांच डॉक्यूमेंट्स का बदलाव कर सकते हैं। और वो पांच डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन सा है उसको अंत तक जरूर देखना है। उससे पहले अगर आप रेलवे टेक्नीशियन का बेहतरीन बुक के बारे में जानना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए, रेलवे टेक्नीशियन ग्रेड 3 के लिए किरण पब्लिकेशन का प्रैक्टिस वर्कबुक ले लीजिए, जो आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये न्यू पैटर्न पर आधारित है, आप इसे नए पैटर्न के माध्यम से बेहतरीन ढंग से तैयारी कर सकते हैं। और मैथ का सबसे अच्छा तैयारी करने के लिए railway all exam Kiran publication का जो मैथमेटिक्स का आपके सामने सॉल्व पेपर दिखाई दे रहा है, जो उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अभी तक जितना एग्जाम हुए सभी मैथ का question chapter wise type wise आपको मिल जाएगा। इससे आप मैथ का अच्छा तैयारी कर सकते हैं। और रीजनिंग का तैयारी करने के Railway All Exam Reasoning का जो बुक दिखाई दे रहा है, रीजनिंग का सॉल्व पेपर उन्नीस सौ छियानवे से लेकर अभी तक आप रीजनिंग वाले बुक ले सकते हैं। इसमें चैप्टर वाइज टाइप वाइज दिया गया है। इन तीनों बुक का जो लिंक है हम डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं तथा मार्केट से भी ले सकते हैं। अब चलिए जो आपको हम बताने चल रहे हैं वो पांच अनिवार्य डॉक्यूमेंट्स कौन कौन सा है जिसे आप चेंजिंग कर सकते हैं, और दो तीन ऐसा है कि हर हाल में आप चेक कर लीजिएगा और चेंज कर लीजिएगा, क्योंकि 21 आरआरबी में आपका टोटल टेक्नीशियन का भर्ती आया था और हर आरआरबी में कुछ ना कुछ भर्ती बढ़ा है। साथ में आप क्या कीजिएगा, अपने मेडिकल स्टैंडर्ड को भी ध्यान में रखना है, उसको भी ध्यान में रखकर पोस्ट को बदलना है। पांच बदलाव कौन कौन सा है देखिए। फर्स्ट में आप क्या कीजिएगा, मान लीजिए आप किसी आरआरबी में फॉर्म फिलअप कीजिए हैं, उस आरआरबी में अगर भर्ती अदर आरआरबी के तुलना में वहां कंपटीशन आपको ज्यादा लग रहा है तो पहला आप आरआरबी चेंज कर सकते हैं। बताया गया है क्या, आरआरबी चेंज, ठीक, आरआरबी चेंज कर सकते हैं, यानी आरआरबी को बदल सकते हैं। सपोज डेट मान लेते हैं आप गोरखपुर आरआरबी से डाल रहे हैं, अगर आप बिलासपुर आरआरबी में डालना चाहते हैं तो आसानी से चेंज कर सकते हैं। इसके लिए जो आपका डेट रखा गया है दो दस दो हजार चौबीस से लेकर सोलह दस दो हजार चौबीस तक आप आरआरबी जो है आसानी से चेंज कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा सा भी प्रॉब्लम है, सपोज डेट मान लीजिए हम आपको आपके सामने दिखा रहे हैं, ये है आपका कौन से आरआरबी में कितना भर्ती बढ़ा। अहमदाबाद में देखिए सात सौ इकसठ पोस्ट था, वो भर्ती बढ़कर आपका दस सौ पंद्रह हो गया है। तो आप चाहिएगा तो अजमेर अगर भरे हैं तो अहमदाबाद भर सकते हैं, अगर चंडीगढ़ भरे हैं तो आप चेन्नई भर सकते हैं, ठीक। लेकिन अगर देखा जाए सबसे ज्यादा कहीं भर्ती बढ़ा है तो वो है आपका आरआरबी चेन्नई में। उसके बाद आरआरबी चेंज के बाद दूसरा जो है वो आप देखिएगा अधिकतर लोगों का फॉर्म जो रिजेक्ट हो रहा है फोटो और सिग्नेचर की वजह से है। तो आप अभी पिछला बार फॉर्म भरे हैं तो आरआरबी भी चेंज कर सकते हैं, कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई फीस नहीं लगेगा, जो आप पेमेंट कर दिए हैं उसी पेमेंट के माध्यम से ये सभी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आप फोटो भी चेंज कर सकते हैं। क्या चीज, फोटो। अगर फोटो में थोड़ा सा भी आपको डर है कि मेरा फोटो गलत अपलोड हो गया, ये हो गया है, वो हो गया, तो आप फोटो को भी आसानी से चेंज कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत से लोगों का जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो रहा है किस कारण से, फोटो से। इसे री अपलोडिंग फिर से फोटो कर लेना है जितना साइज में रेलवे मांग रहा है। फोटो को ध्यान रखना है, मोबाइल से नहीं करना है। अधिकतर फॉर्म रिजेक्ट मोबाइल से जो अपने से कर रहे हैं उन लोगों का फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। उसके बाद अगला जो है आप क्या चीज चेंज कर सकते हैं वो है आपका साइन, ठीक, यानी कि आप जो सिग्नेचर किए हैं, अगर सिग्नेचर में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, गलती हो गया है, तो आप यहाँ से सिग्नेचर को भी, या सिग्नेचर साफ नहीं है या कोई भी प्रॉब्लम है, देखिए कोई आपको एक्स्ट्रा चार्ज तो लग नहीं रहा है, एक बार जरूर देख लीजिएगा, सिग्नेचर भी चेंज कर सकते हैं सब कुछ। अब कुछ लोग बोलेंगे कि जैसे ओबीसी सर्टिफिकेट चेंज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, जो बता रहे हैं जितना उतने को ध्यान दीजिए, इतना ही डॉक्यूमेंट चेंज कर सकते हैं, इससे ज्यादा आप किसी भी हालत में नहीं कर सकते हैं। जैसे हो गया आपका मैट्रिक का सर्टिफिकेट नंबर, आईटीआई का सर्टिफिकेट नंबर, आपका जो है ओबीसी सर्टिफिकेट नंबर, ये सभी चेंज नहीं कर सकते हैं, इसको ध्यान रखिए। अगला जो है आप क्या चेंज कर सकते हैं, education क्वालिफिकेशन।
education, education qualification, qualification, ठीक। आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चेंज कर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का अर्थ हो गया कि अगर पिछले बार आप केवल ट्वेल्व पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ पर फॉर्म फिलअप किए हैं, तो अगर इस बार आपका आईटीआई क्लियर भी हो गया है तो आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आईटीआई लगाकर आप सभी पोस्टों के लिए फिर से आप पोस्ट प्रेफरेंस भर सकते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें चेंज करने का देने का अर्थ ये हुआ कि अगर आप चाहें तो मतलब ट्वेल्व लेवल पर केवल फॉर्म भरे हैं, अभी आपका आईटीआई क्लियर हो गया, सब कुछ मिल गया, सर्टिफिकेट नंबर, पासिंग डेट, तो आप एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ आईटीआई लगा सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। और केवल टेक्नीशियन ग्रेड थ्री वालों के लिए है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद पांच नंबर पर आपका जो है जो चेंज कर सकते हैं वो है पोस्ट। क्या चीज? Post preference, pre post preference. Suppose that ये 40 पोस्टों पर आपका रेलवे टेक्नीशियन का भर्ती है। इन 40 पोस्टों में आप मान लीजिए पहला बार फॉर्म फिलअप किए हैं तो उसमें कोई और पोस्ट का सीरियल वाइज दिए हैं, लेकिन इस बार आपका और नया भर्ती इंक्लूड होने से, नया पोस्ट इंक्लूड होने से आपका पोस्ट प्रेफरेंस फिर से मौका मिल रहा है चेंज करने के लिए। तो आप क्या क्या चेंज कर सकते हैं? आरआरबी चेंज आसानी से कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं। फोटो चेंज कर सकते हैं, कोई चार्ज नहीं लगेगा। आपका सिग्नेचर में अगर कोई प्रॉब्लम है तो सिग्नेचर भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन अगर इस बार आपका आईटीआई हो गया है तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप आईटीआई लगा सकते हैं, यानी कि ट्वेल्व लेवल पर भरे हैं तो आईटीआई लगा सकते हैं। पोस्ट प्रेफरेंस भी चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए आपका पोस्ट पिछले बार कुछ और सीरियल वाइज दिए हैं, इस बार पोस्ट प्रेफरेंस मतलब एक नंबर पर वर्कशॉप हो गया, जैसे जैसे पोस्ट दिया है, मैकेनिक हो गया, सिग्नल टेलीकॉम हो गया, ये सब पोस्ट आप जैसे चाहिएगा जिस मेडिकल स्टैंडर्ड में है वैसा पोस्ट प्रेफरेंस डाल सकते हैं। इन सभी का डेट है दो दस दो हजार चौबीस से सोलह दस दो हजार चौबीस तक। इसके लिए आपको कोई चार्ज नहीं देने की जरूरत है। जो नए छात्र रजिस्ट्रेशन करेंगे उनको ही केवल फी भरना है, पुराने वाले के लिए कोई चार्ज नहीं है। इसलिए हमें पूरा उम्मीद है कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। और बाद बाकी जितना भी डॉक्यूमेंट्स है आप चेंज नहीं कर सकते हैं इस पांच चीजों के अलावा। वीडियो जरूर समझ में आया होगा, वीडियो समझ में आया होगा तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।